कि नुश्कर में अंजली मिशौत स्वगत आपका हमारी चनल में महराश्च में चल रही सियासी गमासान के बीच लगातार जो है उदव ठाक रहे आदित्य ठाक रहे संजर राउत की मुश्किले बढ़ती नजर आ रही है और इसी बीच उनकी मुश्किले बढ़ाते हुए बीच पी नेता क्रीट सोमया ने आदित्य ठाकरे के प्रमुक सचीव महेश महसकर के खिलाफ शिकायरत दर्जु जो है वो कराने वाले हैं जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने आपको बता देए कि लगतार जो है ये मामला अब सुर्खियों में बना हुआ है फ्रॉड से साल 2007 में पूरे हुए एक प्रकल्प को लेकर जाल साजी और उन पर जूटे आरोप को लेकर क्रीट सुमया जो है ये सकायद दर्ज करने वाले हैं तो साफ तो और आप देख सकते हैं यह फिर से आदित्य ठाकरे की जो मुश्किल है बढ़ती नजर आ रही है आदित्य ठाकर सुचोंगे कि एक और मामला हम क्यों कह रहे हैं आखिर इससे पहले कौन सा मामला जो है दाएर किया गया है तो इसके बारे में भी आपको जहनकारी दें कि आधित्य ठाकरे के ऊपर जो है अधित्य ठाकरे संजराउत को लेकर कली एक जहनेत्याच का कोट में दायर की गई ज जहान का खत्रा जो है इनके थ्रू दिया जा रहा है तो यह उनके लिए पहला मामला कली दर्च वा था राजे को और शिकायद जो है अधित्य ठाकरे के लिए अवसामने निकल कर आ रही है ऐसे मैं बदा दे कि आधित्य ठाकरे को उपर जो मामला यह दर्च किया गया है मैं तो पूरी महाविकास अगाडी सरकार के घोटालों को उजागर करने वाले ऐसे नेता है जो कि काफी जादा इसे मुद्दों को लेकर बात करते हैं जो जहां कि जिस तरीके के भी घोटाले के उन घोटाले को उजागर करते हैं और यही कारण है कि क्रीट सुमया से काफी जादा डर जो है वह महाविकास अगाडी सरकार को लगता है क्रीद सुमया बहुत थी आपको बता दे कि उंदा लेवल के इंवेस्टिगेशन करके हर घोटालों को सामने लेकर आते हैं चाहे वह कोविट सेंटर घोटाला हो बुलेट जैकेट घोटाला हो संजर आउद का जो एक और जो है अलिबाग वाला घोटाला हो एक हजार चौटीस कड़ों का जमीन घोटाला हो पात्रचॉल वाला घोटाला सब्सक्राइब काई सारे जो गोटाले हैं उसको सामने लेकर आने वाले क्रीज सुमया भवना गवली से जुड़ा हुआ उसके बाद आपको दादे जुड़ा हुआ हर जगा क्रीज सुमया जो है वह काफी जादा आज एक्टिव नजर आते हैं और पूरे अपने इसाब से अपने लेवल पर पूरी जो है वह इंफर्मेशन गैदर करते हैं इनफर्मेशन लेने के बाद इसे केंद्रे की जाच एजंसियों को सौब देते है ताकि जाच एजंसी उस हिसाब से आगे अपना काम कर सके और यही कारण है कि क्रीज सुमया के उपर दो बार हमले भी हो चुके हैं एक हमला पुराना हमला हुआ था जिसके बाद वो जो है पुलिस टेशन में शिकायत दर्च करने जा रहे है उस और आन एक हमला हुआ था द पर शिवसानिको ने उन पर हमला बोल दिया था उनके जो गाड़ी थी उसके शीशे तोड़ दिये थे शीशे का टुकड़ा जाकि उनके चेहरे पर लगा था और उसके बाद वहां से खून बेहने लगा था तो उस वक्त भी उन्होंने मामला दश कर आय था और लगातार व जनता के सामने उजागर करने वाला काम उसे मैं बिलकुल भी नहीं रोकूंगा निरंतर जो है उनके घोटालों को जनता के सामने जो है सामने रखता रहूंगा जब तक कि यह पूरी जो महाविकास अगाडि सरकार है वह बेनकाब ना हो जाए और इसी के तहत वह लगातार मेधा सुमया की द्वारा पर घृतार गटालों को उजागर करने में काफी जाधा इंट्रेस्टेड नजर आते हैं आपनी बातों को बहुत strongly रखते हैं अपने पक्ष को काफी जादा strongly रखते हैं वहीं आपकुतादे की करही की बात है जो महारास्ट में जारी सियासी उठपटर के बीज़े एक समाजी कारीकरता ने हाई कोट में याजिका दाखिल कर मांग की कि मुख्यमंतरी उदर ठाकरे आ पर जो ना चाहिए तो यह उनके तरह से कल यह एक बड़ी अपील जो है की गई थी जनियत्या आचिका कोट में दाखिल की गई थी याजिका करता ने यह भी जो है यह भी मांग की है कि आदालत ठाकरे के पिता पुत्र और संजराउत की और से प्रेस कॉंट्रिस करने पर र लगलग हिस्सों में घूमने पर भी रोक लगाई जाए चाहिति आजका में इन तीनों नेताओं पर अरोप लगाया गया किनों ने सार्वजनिक शांती को भंग किया और पूने में समाजी कारेकरत हमत पाटन ने कोट में इसके लगर मांग की कि उदव ठाकरे संजराउत औ और को एकना शिंदे को लेकर किसी तरह की बयान देने पर भी रोक लगाई जानी चाहिए क्योंकि लगाता जहें धमकी भरे बयान दे रहे हैं आज इति ठाकरे का भी यहीं बयान था उन्हें रिक्षय वाला पनवारी कोई वाच्में था हमने उन्हें मंतरी बना दिये और जोन्हें हमें धोका दे दिया है जो कि बहुत गल्थ है और उन्हें आने वारे वक्त में जो है इसका खामियाजा भी बुगतना पड़े गा उनका जमीर जो है इस चीज़ की इजाज़त नहीं देगा जो उन्होंने उदर ठाकरे के साथ उनकी हेल्थ इशूस का फाइदा जो है किया है बतादे कि आज का में यह भी दावा किया गया था कि एक नाशुन्दे के नर्तित्व में शिवसेना के कई विधायकों ने विद्रों के बाद महाराश्ट्र के विविंद जिलों में विरोध प्रदर्शन हुए और उनके खिलाब अब अबदरबाश्या का इस्त दंगा भी कर रहे हैं याचिका अब यह भी कहा गया कि जाधातर हिस्सों मेनी तीनों नेताओं के उक्साने के कारान ही प्रदर्शन हो रहा है और इससे सामाजिक संपत्ति को काफी जाधा नुकसान पहुच रहा है लेकिन पुलिस मुखदर्सक बनकर देख रही है क्योंकि विसत्ता में यह काबीज है और इनके खिलाफ कोई आक्शन नहीं लिया जाजा है इसी पर इसी तरह की कानून की विवस्ता जो है वो खराब हो रही है और कानून विवस्ता महाराष्ट में सुनिश्चित करने में पूरी तरह से विफल नजर आ रहे हैं तो आप देख सकते है देख द्रों के तहत उन पर मामला चलानी के बाद कही गई थी और आज एक बर फिर से कृट सो महिया जो है अब अब अधित्य ठाकरे के ऊपर उनके प्रिंसिपल सेकेटरी महेश महेशकर उनके उपर फ्रॉड केस के मामले में जो है शिकायत दर्ज करने वाले हैं और उन्ह प्रिंसिपल सेकेटरी महेश महेशकर के खिलाफ पुलिस टेशन में पूरे हुए एक प्रकलब को लेकर जाल साजी और उन पर लगे जूठे आरोब को क्रीट सो महिया जो है शिकायत उसे लेकर दर्ज करने वाले हैं तो साफ़त और पर फिर से एक्शन मोड में नजर आ रह को बताया कि किस तरीके से महराज के परियावरान मुंत्री जो है अधत ठाकडे अब उनकी मुश्किले बढ़ती नजल आ रही है कल एक जनीति आचिका दायल की एक और फिर एक और शिकायत उनके लिए इंदिजार कर रही है जो पुलिस टेशन में उनके खिलाब जो है दाय सब्सक्राइब में अधति ठाकरी के साथ क्या रिष्टा है और इसे में पूरा मामला जान अस्बाज लिया है और इस पूरे मुद्धे पर आपकी जो प्रतिक्रिया हो हमें कमेंट सेक्षं में कमेंट करके जरूर साजा करें झाल